रण जीतने के लिए तेरी तैयारी कैसी है, रण जीतने के लिए तेरी तैयारी कैसी है, आज देखें जरा तेरे हथियारों से वफादारी कैसी है। जी हाँ मेरे प्यारे बच्चों, मैं साहिर कमाल आप सभी के हथियारों की तैयारी चेक करने के लिए आज इस सेशन को लेकर आया हूं, क्योंकि ये सेशन आप सभी बच्चों के लिए, लाखों बच्चा इस बार कल 16 फरवरी को पहली बार परीक्षा देने जा रहा है बोर्ड परीक्षा। और बोर्ड परीक्षा में हर व्यक्ति चाहता है कि हमें 100 आउट ऑफ 100 मिल जाए या 90 प्लस का सपना पूरा हो जाए। कौन व्यक्ति है जो फेल होना चाहता है या कोई पास नहीं होना चाहता? कोई व्यक्ति नहीं है। लेकिन उसके पहले आपके हथियार, वो हथियार कौन से हैं और वो सवाल कौन से हैं जो आपके दिमाग में पिछले 15 दिनों से घर कर गए हैं और आपके अंदर एक डर को पनपा दिया है। आपके अंदर वो डर कि फर्स्ट डे बोर्ड परीक्षा वाले दिन क्या होगा, कैसे होगा, सर कैसे जाएंगे, क्या पहन के जाएं, सर पेन कौन सा लेकर जाएं, सर स्केल लेकर जाना है या रबड़ लेकर जाना है या कटर लेकर जाना है या नहीं जाना है, सर पेंसिल का कोई इस्तेमाल है, सर क्या घड़ी पहन के जा सकते हैं, सर बेल्ट लगा के जा सकते हैं, सर चश्मा लगा के जा सकते हैं। इन सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे, अंत में, अंत तक बने रहेंगे तब आपको पूरे सवालों के जवाब और आपका वो डर जो बोर्ड परीक्षा को लेकर के पिछले पंद्रह दिन से आपके अंदर पनप रहा है, वो डर आज इस वीडियो को देखने के बाद जरूर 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 निकलेगा। तो कह रहा है बोर्ड परीक्षा में नकल करते पकड़े गए या कर सकते हैं, तो बोर्ड परीक्षा में नकल नकल तो कहीं पर भी नहीं कर सकते बच्चा, क्योंकि कोई भी आपको नकल के लिए अलाउ नहीं करता। लेकिन आपको अगर नकल मिलेगी तो आप करेंगे जरूर, जी हाँ बिल्कुल करेंगे। और मेरे ख्याल से नकल को जितना हो सके अवॉइड करिए, लेकिन आज का वो दौर नहीं है जहां आप राजा हरिश्चंद्र जी की तरीके से एकदम सत्यवादी बने रहें। ये दुनिया ही है चालबाजों की, और जितना हो सके आप साम दाम दंड भेद अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए पूरा लगा दो। यदि यदि आपको जरा सी भी कोई नकल मिल जाती है और अगर मौका मिलता है तो आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन उससे बचने के तरीके आपको जरूर मालूम होने चाहिए। यदि वो नहीं मालूम तो आप फंस सकते हैं और आपको तीन सालों का रेस्ट्रिकेशन झेलना पड़ सकता है। जी हाँ, मार भी खानी पड़ सकती है और उसके अलावा आपके ऊपर शायद केस भी बन जाए। तो नकल नहीं करना है, पहली मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। लेकिन अगर मिल जाए आपको नकल कहीं से तो क्या करना है? कल बच्चों कमेंट, सर अगर कोई मेरे तरफ चिट फेंक दे तो क्या करना चाहिए उस समय? तो बच्चा उसका भी इलाज हम बताएंगे इस वीडियो के शुरुआत में भी, अंत में भी और मिडिल में। आपके तमाम तरह के क्वेश्चन हैं। सबसे पहले इस बात का जवाब है, यदि बाई चांस आपको कोई नकल फेंक दे या कोई चिट फेंक कर मार दे या अपना करके उसके आपकी तरफ फेंक दे तो आपको क्या करना चाहिए? तो बेटा बहुत ध्यान से समझना। पहले बात, सबसे पहले आप पेपर वाले दिन अपने आप को मोटिवेटेड रखिए, एंकरेजियस अपने अंदर अपने अंदर फील करिए, करेज, करेज मतलब ब्रेवरी फील करिए और ऐसा महसूस करिए कि वाकई में हम रण में जा रहे हैं युद्ध करने। तो युद्ध में बेटा योद्धाओं की तरह जाया जाता है, बहादुरों की तरह जाया जाता है, बुजदिलों की तरह जाया नहीं जाता। जब आप अपने अंदर फील करेंगे नहीं I can, तो उस समय आप कॉन्फिडेंट रहेंगे और जब कॉन्फिडेंट रहते हैं तब आपका दिमाग काम करता है। आप डरे कुचले सहमे रहोगे तो आपसे ना चाहते हुए गलतियां होंगी। तो बाई चांस यदि आपकी तरफ कोई नकल फेंक देता है तो उसका जवाब मिलेगा वीडियो के बीच में। तो पहला क्वेश्चन आपके सवालों का जो छड़ी है उसका पहला सवाल मिलता है बेटा, ये पहला सवाल आपके दिमाग में, सर पेन कौन सा लेकर जाऊं, कितने लेकर जाएं? बिल्कुल पहला सवाल तो पेन बेटा वही लेकर जाना है, सीधी बात बता रहे हैं, जिससे आपने पूरे साल लिखा, जिससे आप 10 साल से लिखते चले आ रहे हैं। पेन कोई भी कंपनी का अच्छा हो सकता है, किसी के लिए, किसी के लिए बुरा हो सकता है। हम जिस पेन से लिखते हैं हमेशा हमने उसी पेन से लिखा है, तो मेरे ख्याल से एक मोटा पेन होना चाहिए। लेकिन कुछ कहते हैं कि मोटा पेन जो है सिर्फ हेडिंग डालने के लिए होना चाहिए और पतला पेन हम इस पेन से लिखते हैं। यह है लिंक पेंटोनिक पेन है और ये पेन बहुत ही राइटिंग अच्छी बनाता है, लेकिन ये मेरे लिए हो सकता है बिल्कुल, लेकिन आपके लिए आपने दो रुपए वाले पेन से लिखा पूरे साल, आप दो रुपए वाला पेन लेकर जाइए क्योंकि आप कंफर्टेबल हैं। आप नए पेन का एक्सपेरिमेंट इस समय नहीं करेंगे क्योंकि राइटिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है परीक्षा में अधिक अंक प्राप्त करने के लिए, खास तौर से आपके इंग्लिश, हिंदी और थोड़ी बहुत जो भी थियोरेटिकल सब्जेक्ट है, थोड़ा बहुत फिजिक्स में लिखना होता है, थोड़ा बहुत बायो में भी लिखना होता है, तो वह महत्वपूर्ण होता है कि आपकी राइटिंग कैसी है। मुख्य बात तो पेन आप जो पसंद करते हैं जिससे आपने लिखा है, दूसरा पेन बदलने की जरूरत नहीं है। कम से कम पांच पेन जरूर लेकर जाएं जिसमें दो काले और तीन नीले हों, पांचों पेन एक ही कंपनी के होने चाहिए। उम्मीद है कि आपने पांच दिन पहले पेन खरीद कर रख लिए होंगे और उससे आपने राइटिंग बनाना शुरू कर दी होगी, क्योंकि नया पेन बिल्कुल भी परीक्षा में नहीं लेके जाना चाहिए, क्योंकि परीक्षा वाले दिन अगर नया पेन लेकर जाते हो तो हाथ सेट होने में बड़ा टाइम लगता है। तो इसलिए अगर अभी तक ना खरीदा हो तो अब रा, रात में जाकर खरीद लो और कम से कम दो से चार घंटे उससे लिख डालो ताकि कल जाकर आपका हाथ एकदम स्मूथली चले। कितने लेकर जाएं? पांच जरूर लेकर जाना, एक स्केच पेन जरूर ले लेना बेटा। अगर एक स्केच पेन ले लेते हो तो उसके हेडिंग डालने का बड़ा फायदा होता है। स्केच पेन ब्लैक होना चाहिए, ना तो आप कोई ग्रीन पेन ले जाएंगे, ना तो आप कोई पिंक पेन और ना ही कोई रेड पेन। तो पहला सवाल आपका यह जवाब हुआ। दूसरा, सर रबर कटर और स्केल आप कई बार बोल चुके, जी हां आपको रबर कटर और स्केल की जरूरत पड़ सकती है। हालांकि इस हिंदी पेपर में बहुत कम पड़ेगी, लेकिन फिर भी आप एक रबर जरूर ले, कटर ले लें। कटर क्यों ले लें सर? पेंसिल लेंगे तो कटर भी लेना पड़ेगा, क्योंकि पेंसिल का काम तो तब होगा ना जब उसकी नोक निकली हुई और बाई चांस अगर भरने से टूट गई तब क्या करोगे? तो कटर होना चाहिए, ब्लेड लेकर मत जाना, नहीं तो तुम पकड़ लिए जाओगे और तुमको फालतू में मार पड़ जाएगी। तो परीक्षा के कक्ष में आपको ऐसी सामग्री लेकर जाना है जो रबर कटर जो कि नुकसानदायक है नहीं उतने, और स्केल जरूर लेकर जाएं और लंबी वाली स्केल लेकर जाएं। यदि छोटी स्केल लेकर जाते हैं तो फिर आपको साइड में जो लाइन खींचनी होती है उसमें दिक्कत होगी। अगर आपने छोटी स्केल से लाइन खींची लेफ्ट साइड में और राइट साइड में, जो कि पेज के मार्जिन लेने के लिए खींची जाती है, तो फिर उसमें जो पेन होता है उसकी इंक बाहर निकलने लगती है और आपकी कॉपी पर फैल जाएगी। और कॉपी को गंदा करने का मतलब है आप अपने पांच से दस नंबर गंवा देंगे। सिर्फ कॉपी गंदी अगर दिखेगी तो उस पर मूड खराब हो जाता है एग्जामिनर का। याद रखना कि अगर मूड खराब करोगे टीचर का तो वह नंबर खराब कर देगा वो। तो इसीलिए आपको लंबी स्केल लेना है, लोहे वाली लो या प्लास्टिक वाली लो, कोई भी, बट बड़ी वाली जो स्केल आती है बारह इंच की जो स्केल होती है उसको लेकर जाना है। बात समझे? उससे एक बार में लाइन आप खींच सकते हैं, बीच में कॉपी में पॉइंट नहीं आएगा, उसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ेगा। याद रहे स्केल लेकर जाना है आपको, स्केल, रबर और कटर जरूर लेकर जाएं।
पेंसिल का इस्तेमाल क्या है? पेंसिल का इस्तेमाल यह है बच्चा, जब आप कोई क्वेश्चन कर रहे होते हैं, जब आप क्वेश्चन पेपर पढ़ रहे होते हैं, तो आपकी आदत होती है मार्क करने की। तो पेंसिल से आप मार्क बाई चांस कर भी लीजिए, हालांकि मार्किंग करने को गलत माना जाता है और आपको पकड़ लिया जाएगा, बिला फालतू में आपको परेशान किया जाएगा। उसके अलावा तो फिर अगर आपको परेशान होने से बचना है तो आप पेंसिल से मार्क कर लीजिए, कोई आंसर आ रहा है उसको टिक कर लीजिए, लेकिन पेंसिल से करेंगे या फिर कोई रफ कार करना है परीक्षा के, आपकी बोर्ड परीक्षा की जो कॉपी है उसके पीछे वाले पेज पर पेंसिल से लिख लीजिए और उसके बाद रब कर दीजिए बहुत हल्का हल्का। इसलिए रबर कटर और पेंसिल की जरूरत पड़ेगी और स्केल की भी जरूरत पड़ेगी। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, कॉपी कैसे सजाएं? बेटा कॉपी सजाने का सीधा सा अर्थ है कि आप अपनी राइटिंग को मेंटेन, राइटिंग का मतलब राइटिंग अच्छी बनाने से नहीं है, कॉपी को सजाने से है। अब सजाने के लिए सर क्या करें जो सज जाए? क्या फूल पत्ती लगा दें? नहीं बच्चा, कोई फूल पत्ती नहीं लगाना है। हम आपको दिखाते हैं कॉपी कैसे सजती है। आपसे जितना मैटर पूछा जाए केवल आप आंसर उतना ही लिखेंगे। कोई क्वेश्चन अगर आप लिख रहे हैं तो सारे कॉपी पे क्वेश्चन लिखिए, नहीं लिख रहे हैं तो कोई क्वेश्चन नहीं लिखेंगे। यदि आपने पहले क्वेश्चन को उतार दिया, दूसरे क्वेश्चन पे नहीं उतारा, तीसरा क्वेश्चन उतारा, चौथा क्वेश्चन नहीं उतारा, तो फिर ये कॉपी भसड़ हो जाती है। तो भसड़ नहीं मचाना बेटा। कॉपी को सही रखने के लिए आप सिर्फ और सिर्फ एक तरीका अपनाएं। यदि आप 12 क्वेश्चन आपके पेपर में है तो 12 क्वेश्चन के केवल क्वेश्चन नंबर 1 डालें, क्वेश्चन नंबर 2 डालें, क्वेश्चन नंबर 3, तो एक सीक्वेंस में एक ऑर्डर में आती है और इसे ही कहते हैं कॉपी को सजाना। कॉपी को सजाने के लिए हमने अपने आंसर को दिखाया है, आप देख लीजिए कि किस तरीके से कॉपी सज सकती है। आपका एक क्वेश्चन आएगा इंग्लिश में, मान लो हमने इंग्लिश का आई टीच यू इंग्लिश, तो हमने इंग्लिश का ले लिया सेक्शन सी में ग्रामर और ट्रांसलेशन। तो ग्रामर ट्रांसलेशन जो सेक्शन सी होता है उसमें क्वेश्चन नंबर 4 जो होगा बेटा, तो क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर ए बी सी डी और ई होते हैं। अब इतना बहुत सा आंसर हमने देखो आपको पूरे पेज छोड़ करके केवल साइड में लिख दिया है और एक मार्जिन लेकर लिखा है। ये नहीं किया कि क्यू फोर बना दिया फिर ए लिख दिया, ब्रैकेट में लिख दिया, तो कहीं पर कैपिटल लिख दिया, तो कहीं पर सिर्फ कोई क्वेश्चन 4 लिख दिया, ये नहीं किया। तो आपको एक सीक्वेंस में रख रहा है। देखो अगर हमने क्यू फोर ए बीच में लिखा है तो क्यू फोर बी बीच में लिखा है, क्यू फोर सी बीच में लिखा है, क्यू फोर डी बीच में लिखा है और क्यू फोर ई बीच में ही लिखा है। इसे कहते हैं सजाना। और उसके बाद इसके आंसर आते हैं तो 1 2 3, अगर हमने रोमन नंबर स्मॉल में लिखा है, यहां पर 1 2, यहां पर भी है, यहां पर भी Roman number 1 2 small letter में ही और यहां पर भी है। तो ये हो गया इसको सजाना। ये ना हो पता चला यहां पर A N S W R W E R लिख दिया पूरा आंसर, उसके बाद लिख दिया कैपिटल लेटर में ए, उसके बाद लिख दिया कैपिटल नंबर 2, इसके बाद लिख दिया 1 न्यूमेरिकल फॉर्म में, तो कहीं पर सिर्फ क्यू डाल दिया, तो कहीं पर सिर्फ क्वेश्चन लिख दिया, तो भसड़ नहीं मचाई जाती बेटा। तो इसी को कहते हैं कॉपी को सजाना। आप एक सीक्वेंस में करें, आप जैसे करते हो, लेकिन सीक्वेंस होना चाहिए, इसी को कहते हैं। साइड में आप देख रहे हैं लाइन ये खिंची हुई है, अब ये लाइन में हमसे जरा गलती हुई, गलती नहीं करेंगे, कॉपी गंदी करोगे तो कॉपी सजेगी नहीं बच्चा। आप जरा देखते हैं दुल्हन को किस तरीके से होंठों पर लिपस्टिक लगाई जाती है, उसके बाद लेप, ये जो ये होता है ना होंठों के नीचे जो यहाँ पर वो पता नहीं कुछ बनाते हैं, इतने ध्यान से मेकअप किया जाता है क्योंकि हल्का सा जरा नीचे आएगा तो लोग कहेंगे हंसेंगे और देख आए बाप दुल्हन कैसी लगत है, आए बाप दुल्हन। यही वो हुआ कि अगर आपकी पूरी कॉपी अच्छी है, कहीं पर भी कुछ 3-5 हुआ खराब लगने लगेगी। तो दुल्हनों को इसी वजह से बहुत आराम से उनके होंठों को सजाया जाता है ताकि वो खूबसूरत दिखे। तो यही होता है कॉपी में भी कि आप ध्यान से ही अपनी लाइन खींचेंगे, ये ना हो कि पता चला पंद्रह लाइन खींच ली, सोलहवीं लाइन पर थक गए तो टेढ़ी खींच दिन, ऐसे लगकर ऐसे कर करके ऐसे खींच दिन, या ऐसे आ रहे थे तिरछी हो गई, ये नहीं होना चाहिए बच्चा, ये बात ध्यान रखना, इसे कहते हैं सजाना। ठीक, बात करते हैं और आगे अगर नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन राइटिंग कैसे बनाए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो बेटा, राइटिंग बनाने के लिए हम जरूर आपको ही कहेंगे, यदि कोई बच्चा इस तरीके से पेन पकड़ता है, इस तरीके से, इस तरीके से पेन पकड़ता है ये ये तो बेटा राइटिंग ना बनेगी उसकी, ये बात ध्यान रखना, तुम जीवन भर कर लो। राइटिंग बनाने के लिए बेटा नीचे इतना हिस्सा गैप होना चाहिए और पेन पकड़ने का तरीका देख लो मेरे कैप ये कैमरे में, ठीक, ये दो उंगली और ये अंगूठे पे अगर पेन पकड़ोगे और इस उंगली का इस्तेमाल, छुंगली जिसे कहते हैं ना एकदम, ये लिटिल फिंगर, इसका इस्तेमाल बेटा करोगे सपोर्ट के लिए, तब फिर क्या होगा बच्चा, वो ये होगा, ये जो सपोर्ट लोगे, ये इससे सपोर्ट करोगे बेटा तो राइटिंग बनेगी, क्योंकि इससे सपोर्ट रहता है तो हाथ इधर उधर नहीं भागता। यदि आपका हाथ इधर उधर नीचे ऊपर भागेगा तो राइटिंग कभी अफगानिस्तान जाएगी तो कभी पाकिस्तान, तो कभी जापान, तो कभी चीन, ऐसे होती है। अगर आप इसका सपोर्ट लेकर बनाएंगे बेटा तो फिर राइटिंग आपकी बनेगी। इसके लिए प्रैक्टिस चाहिए था, यदि आप चाहो तो अभी भी कोशिश करके देख लेना, ये बात ध्यान रखना, राइटिंग तो ऐसे ही बनती है, इंग्लिश में भी बनेगी और हिंदी में भी बनेगी, तो राइटिंग को ऐसे बना सकते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस दिन का प्रेशर कैसे हटाएं, बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो उस दिन का प्रेशर हटाने के लिए बचाए बच्चा, आज रात में, आज रात मैक्सिमम साढ़े दस बजे सो जाना, ये बात ध्यान रखना। रात एक बजे तक पढ़ाई करने से तुम अपना प्रेशर बढ़ा लोगे। यदि मानते हो कि हाँ गुरुजी सही बतावत है, तो आज रात में साढ़े दस बजे सो जाना। रात जितनी अच्छी सोकर गुजारोगे सुबह उतने अच्छे से उठोगे। और आज रात पूरे आठ घंटे सोना है तुमको, नौ घंटे सो सोकर पढ़ाई प्रेशर से नहीं होती है, और सुबह का प्रेशर झेल ना पाओगे, यहां दर्द होगा, वो दर्द किसी डॉक्टर के पास नहीं हो पाएगा इलाज उसका। तो इसलिए बेहतर है साढ़े दस बजे सो करके सुबह सात बजे चाप के आराम से उठो, कोई जल्दी नहीं उठने की, क्योंकि जो पढ़ना था तो पढ़ लिया, अब जिसे कुछ नहीं आता वो कुछ नहीं करेगा, कोई बात नहीं, लेकिन एग्जाम अच्छे से देने जाओ, एग्जाम में सब जुगाड़ चलता है बच्चा, हर चीज मिलती है एग्जाम में। अगर प्रेशर रखोगे तो अच्छा खासा आता हुआ क्वेश्चन भी गलत करके आओगे, ये बात ध्यान रखना। तो इसीलिए रात साढ़े दस बजे मैक्सिमम साढ़े दस बजे तक पढ़ो, खा पी करके सुबह आराम से उठो। और सुबह जल्दीबाजी में ना तो आप फ्रेश होने जाएंगे, बहुत आराम से। अगर दिन में पेपर है तो सुबह आराम से छः साढ़े सात बजे या सात बजे तक उठो। और उसके बाद अब रिवीजन करने की बारी आती है। नाश्ता करने के बाद केवल और केवल, केवल और केवल एक या दो वीडियो जिसमें कहा गया हो कि पूरी ग्रामर है या पूरा लिटरेचर है, गद्य है, पूरा पद्य है, केवल आप उनको देख लीजिए। किताबें खोलने की कोशिश ना करना बच्चा, अगर किताब खोली तो तुम फिर गए हो, जितना दिमाग में सब उड़ जाई।
ये हंड्रेड परसेंट है, जितना दिमाग में होगा तुम्हारे पसीना निकलेगा, तुम कहोगे आए बाप रे, आए बाप रे का होएगा, आए बाप रे ये तैयार नहीं ना बाबा, लाओ जीवनी पढ़ ली, लाओ बाबा लेखक के बारे में पढ़ ली, ये चैप्टर पढ़ ली तो वो चैप्टर पढ़ ली, कुछ ना पढ़ पाओगे बेटा, फुर्र से समय हो जाएगा आठ से बारह। तो ये बात ध्यान रखना, एक यूट्यूब सेशन, एक दो यूट्यूब सेशन दो घंटे का मैक्सिमम देखिए और बंद कर दीजिए, दोस्तों से बात करिए, एकदम रिलैक्स हो जाइए और फिर घर से निकलिए। तो बच्चा एक काम जरूर कर देना, आशीर्वाद के तौर पर अपने माँ बाप के पैर छू करके दही और चीनी जरूर खा लेना। उससे केवल एक साइंटिफिक एक इफेक्ट भी है, उसका धार्मिक इफेक्ट भी है। आप समझते हैं कि दही चीनी खाकर जाना शुभ माना जाता है, शुभ की वजह उसका साइंटिफिक रीजन भी है। तो उससे एक आपके अंदर एक विश्वास पैदा होगा, क्योंकि इंसान विश्वास के ऊपर जीता है, विश्वास पर जीता है, तो आपको एक विश्वास पैदा होगा कि हमने अगर माँ बाप के पैर छुए तो माँ बाप का आशीर्वाद है और पेपर अच्छा होगा। जब तक तुम निगेटिव सोचोगे निगेटिव होता रहेगा, पॉजिटिव सोचो अच्छा ही होगा तो अच्छा ही होगा। तो ये करके जरूर जाना, ये बात ध्यान रखना। फिर एक क्वेश्चन आपके सामने आएगा, प्रेशर हटेगा, यदि कोई चिट आपकी तरफ फेंके तो क्या करें? हाँ, ये है पहला सवाल। नकल करना है, बिल्कुल कर लो बेटा। अगर चिट फेंके तो बेटा कितना भी हो कोशिश करना कि चिट आपकी तरफ ना आए। यदि आ गई हो तो इतना ईमानदार ना बन जाओ, ए मैम जी, ए मैम जी, ए सर जी, यह देखा, यह चिट फेंके नहीं, ये सब करने से तुम्हारा कोई फायदा नहीं होगा, तुम फंसोगे। ये बात ध्यान रखना, फंसोगे तुम भी, तुम कितना कह लो हमारे ना, अरे हमारे ना, लेकिन फंसोगे तुम ही। तो ध्यान रहे, अगर चिट आपके पास पड़ी हुई है तो कोई बात नहीं, इतना अकल तुम रखते हो, हल्के से उठा करके पहले इसे पहले जज कर लो या एग्जामिन कर लो, वो चिट तुम्हार तुम्हारे किसी काम की है। यदि कोई क्वेश्चन तुम्हारे पेपर में फंस रहा हो तो उठा कर देख लो, और अगर नहीं तो उसे फेंकने की जरूरत नहीं है बच्चा, ठीक है। अब ये बात वैसे कहनी तो नहीं चाहिए, तुम फेंकोगे और अगर किसी ने देख लिया तो मानी वो तुम्हारी जाएगी, तुम कुछ नहीं कर पाओगे। अगर वो छोटी सी है, उठा कर इसे मोड़ करके चुपचाप मुंह में रख करके निकल जाओ, क्योंकि कागज नुकसान नहीं करता है, अब उसे बस इतना है, ठीक। हाँ, किसी कोई फेंक रहा है उस टाइम पर आपने देख लिया है तो आप कह सकते हैं, लेकिन आपके पास आकर गिरी हुई है पहले से, आपको पता ही नहीं है, आपकी है ही नहीं, लेकिन तो उसे आप चेक कर लीजिए कि आपके मतलब की है। अगर मतलब की है दबा के काम कर लो और उसके बाद खा डालो, केवल यही तरीका है। उसके अलावा आपके दिमाग में और सवाल, सर घड़ी पहन के जाएं? बिल्कुल नहीं पहन के जाएंगे, घड़ी उतरवाई जाएगी, और जब घड़ी उतरवाई जाएगी तो आपका दिमाग घड़ी में लगा रहेगा और लगा रहेगा, लगा रहेगा और लगा रहेगा दिन भर, मतलब जब तक पेपर दोगे तो घड़ी सब जमा होगी। उसके अलावा आपको ज्योमेट्री बॉक्स लेकर के जाना है, बिल्कुल लेकर जाइए, ज्योमेट्री बॉक्स लेकर जाइए, घड़ी पहन के बिल्कुल मत जाइएगा। अपना हो सके तो चप्पल पहन के जाइए, क्योंकि बोर्ड वाले बड़ा परेशान करते हैं वहां पर, पैंट उतार, ये उतार, तो पता नहीं पैंटो उतार ले और बहुत कुछ उतरवा लेते हैं, मतलब चेक करने के लिए। तो बेहतर यह है कि जितना हो सके कंफर्टेबल होकर जाइए और घड़ी बिल्कुल पहन के मत जाइएगा, कफ को खोल कर जाइएगा, ठीक है। बाल छोटे रहने चाहिए, जितना तुम संदिग्ध दिखोगे उतना तुम्हारे ऊपर तो सख्ती लगाएंगे, बहस नहीं करिएगा और आधे घंटे पहले से रूम में जाकर बैठ जाइए आराम से। कॉपी को मेंटेन कर लीजिए, कॉपी अगर तिरछी है, कहीं लाइन टेढ़ी है, फटी है तो इसे चेंज करिए। क्वेश्चन पेपर बटने पर क्वेश्चन पेपर को पहले पढ़िए। आपके जल्दबाजी में आपका पेपर अच्छा नहीं होता बल्कि खराब होता है। तो तीन घंटे पंद्रह मिनट काफी है आपके पेपर के लिए। तो ये बातें मुख्य रूप से ध्यान रखिएगा। इन जितनी बातों को बताया तो शेयर कर दीजिए पूरी वीडियो को। उम्मीद है और आशा है और आशीर्वाद भी है कि आपका पेपर बहुत मस्त होगा। फिर मिलेंगे आप लोग इंग्लिश की वीडियो में, सारा इंग्लिश हम कंटेंट करवाएंगे यूट्यूब पर आपको, तो उसके लिए कोई चिंता वाली बात नहीं। जिसने कुछ भी ना पढ़ा होगा वो हमारी इंग्लिश को सात दिन पढ़ करके हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड दिलाने की गारंटी मेरी है, लेकिन राइटिंग आप बनाएंगे तभी ऐसा होगा। आज की इस वीडियो में इतना ही। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।